कास्टिंग से पहले जब आप पाइपिंग का काम करते हैं तो उसके बाद कास्टिंग होती है रूफ की तो रूफ के कास्टिंग के टाइम में बहुत बर क्या होता है कि आपने जो किंसील बॉक्स डाल रखा हुआ है सीलिंग में वो छुप जाता है तो आप कैसे उसको स्पॉर्ट कर सकते हैं कि वो कहां पर है यह जो मैं इशारा कर रहा हूँ यहां पर यह प्रोस्पेक्टिव यहां पर हो सकता है तो आक्चली मैंने पता कैसे किया कि वो वहां पर हो सकता है मैंने एक तार डाला तार जहां पर आगे नहीं बढ़ रहा है तो में को समंच में आग crawl कि वहीं बढ़ रहा है तो उस सबसे पहले मैंने रचा कि water level pipe लेया उसके अन्दर में पाणी ढ़ला पाणी आप कैसे डाल सकते हैं pipe की एक end को आप एक बॉटल में जिसमें पानी है उसमें डालनें और दूसरे एंड में आप एक बार उसे अंदर की तरफ लें और फिर नीचे फैगनें तो पानी अपने हाप उसमें आ जाता है तो थोड़ी सी अगर हाइट जादा होगी तो आप यह काम अराम से अगर सकते हैं जो बॉटल के हाइट होगी इसके बाद आप कोई भी एक पॉइंट या कंसील बॉक्स जो आपने पहले से देख रखा हुआ है तो वहां पर एक कंसील बॉक्स तो होना ही चाहिए अगर नहीं तो उस पाइप के अंदर मैंने यह वाटर लेवल पाइप डाला है वो इसे पानी बढ़ा था मैंने इसके बाद डालने के बाद मैं इंतजार कर रहा हूं कि डालने के बाद मैंने पहरे फूप मारा तो फूप मारने के बाद यह देखे थोड़ा सा गीला हुआ हुआ है वह जितने भी आपने बॉक्स डाल रखा हुआ या पॉइंट्स आपके हैं तो आप उसको स्पॉर्ट कर सकते हैं बड़े असानी से मैं असानी तो नहीं कहूंगा मुश्किल होता ही है तो जरूर अच्छा यह है कि आप प्लास्टर करने से पहले ही आप कोशिश करें कि आपकी ये बॉक्स जो कंसील बॉक्स हैं वो सीलिंग में कहां पर हैं ताकि बाद में आपको ये परिशानी ना हो अगर पहली क्योंकि ये मैं वहां पर था नहीं हो इन्होंने प्लास्टर कर दिया तो अब बाद में थोड़ी सी मुश्किल तो आगई से स्पाट करने में लेकिन बहराल अगर आप तरीका जानते हैं तो आप ये असानी से कर सकते हैं लेकिन उसमें एक चीज़ ये है कि आपको कोई भी एक कंसील ब आप नहीं डाल सकते हैं उपर उतना उपर तो ये एक प्रॉब्म वाली बात हो जाएगी